जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिकपंचांग प्रस्तुत करते हैं। आज दिनांक 24 April सन 2024 है। महर्षि संवत्सर 107 चल रहा है। विक्रम संवत 2081 के अंतर्गत उत्तरायण वसंत ऋतु वैशाख मास कृष्ण पक्ष की आज प्रतिपदा तिथि समस्त रहेगी। आज दिन बुधवार है। आज स्वाति नक्षत्र है ग्यारह बज के तिरपन मिनट रात्रि पर्यंत, तत्पश्चात विशाखा नक्षत्र शुरू होगा। आज सिद्धि योग है चार बज के तीस मिनट रात्रि पर्यंत, तत्पश्चात व्यतिपात योग रहेगा। आज वालवकरण है पाँच बजे सायं पर्यंत रहेगा, तत्पश्चात कौलवकरण शुरू होगा। सूर्योदय का समय है पाँच बज के छत्तीस मिनट प्रातः, सूर्यास्त का समय है छः बज के चौबीस मिनट सायं। राहु काल दिन के बारह बजे से प्रारंभ होकर के एक बजकर तीस मिनट दिन तक रहेगा। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल। सर्वप्रथम मेष राशि। पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने से राहत महसूस करेंगे और पूरे जोश व ऊर्जा के साथ अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे तथा आप अपने संपर्क सूत्रों का उचित उपयोग करने में सक्षम रहेंगे तथा दूसरों की मुश्किलों को दूर करने में भी आपका सहयोग रहेगा। व्यर्थ के खर्चों पर नियंत्रण रखना जरूरी है। कोई नकारात्मक प्रवृत्ति का व्यक्ति आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। कृपया पैसे के मामले में किसी पर आंख मूंद कर विश्वास न करें। अनावश्यक मामले में गुस्से और आवेश में आना स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है। कामकाज के लिए महत्वपूर्ण योजनाएं बनेगी। वृषभ राशि, घर के वरिष्ठ सदस्यों के सहयोग और मार्गदर्शन से आप कोई खास निर्णय लेने में सक्षम रहेंगे। बातचीत के माध्यम से किसी मसले का हल व समाधान मिल जाएगा। संतान की तरफ से भी कोई शुभ समाचार मिल सकता है। किसी नज़दीकी संबंधी की मदद करने से पहले अपने बजट का भी ध्यान अवश्य रखें और किसी से तकरार ना करें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। विद्यार्थी को पढ़ाई के साथ साथ अन्य गतिविधियों पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। संतान के साथ एक मित्र का सहयोग भी आपको मिलेगा और उसका मार्गदर्शन से काम करने में सफलता के पूर्ण चांस हैं। मिथुन राशि, रुके हुए महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे और किसी मित्र आदि का सहयोग भी प्राप्त होगा। मन में उत्साह और स्थिरता बनी रहेगी। उन्नति का भी कोई मार्ग प्रशस्त होगा। युवा वर्ग अपने किसी प्रोजेक्ट को पूरा लेने से राहत महसूस करेंगे। पारिवारिक मामलों को लेकर अत्यधिक कार्यभार रहेगा, परंतु व्यवस्थित रहने से आप काफ़ी हद तक उन्हें पूरा भी कर लेंगे। रुपए पैसे के लेन देन को लेकर कुछ वाद विवाद जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है।
इस समय कोई भी व्यवसायिक निर्णय जल्दबाजी में ना लें, बेहतर होगा कि किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह मशवरा लें और समय पर कार्य पूर्ण करें। कर्क राशि, व्यवस्थित दिनचर्या रहेगी। मित्रों तथा संबंधियों के साथ कोई यात्रा संबंधी योजना बन सकती है। मनोरंजन तथा सुख सुविधा संबंधी गतिविधियों में आपका बेहतरीन समय व्यतीत होगा। किसी धार्मिक संस्था के प्रति भी आपका उचित योगदान रहेगा। अपने ऊपर अतिरिक्त जिम्मेदारी लेने से परहेज करें, वरना तनाव की स्थिति बन सकती है। कोई भी निर्णय बहुत अधिक सोच समझकर तथा धैर्यपूर्ण तरीके से लेने का प्रयास करें। व्यापार में विस्तार संबंधी योजनाएँ सफल रहेंगी और अतिरिक्त आय के भी मार्ग बनेंगे, लेकिन आयात निर्यात संबंधी गतिविधियों में कुछ प्रतिकूलता रह सकती है। नौकरी पेशा व्यक्तियों की किसी लापरवाही की वजह से अधिकारी वर्ग की नाराजगी का सामना करना पड़ेगा। सिंह राशि, आज का दिन कोई शुभ अवसर प्रदान करने वाला है। विचारों में स्थिरता और दृढ़ता रहने से आप अपने कार्यों को अच्छी तरह पर कर पाएंगे। शुभचिंतकों को भी भरपूर साथ मिलेगा। सामाजिक रूप से मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। अपने विचारों के साथ दूसरे लोगों के विचारों पर भी गौर करने की ज़रूरत है। आय के साधन बढ़ने के साथ साथ खर्चों की भी अधिकता रहेगी। व्यवसायिक व्यवस्था उचित बनाए रखने के लिए समय और ऊर्जा का प्रतिबंधन करने की ज़रूरत है। पब्लिक रिलेशन आपके लिए व्यवसाय संबंधी नए स्रोत उत्पन्न कर सकते हैं। दूर दराज के पार्टियों के संपर्क में रहने से उचित प्रबंध हासिल होंगे। कन्या राशि, आज का दिन अधिकतर समय परिवार के साथ मनोरंजन और ऑनलाइन शॉपिंग में व्यतीत होगा। अपने व्यक्तिगत कार्य की ओर आप उचित ध्यान दे पाएंगे। युवाओं को किसी प्रतिस्पर्धा में सफलता मिलने की उम्मीद है। अन्य गतिविधियों की वजह से आपके व्यक्तिगत कार्य बीच में अटक सकते हैं, लेकिन चिंता न करें, कुछ समय सब ठीक हो जाएगा। पारिवारिक सदस्यों का सहयोग बना रहेगा। पड़ोसियों के साथ वाद विवाद न करें। कारोबारी गतिविधियां व्यवस्थित रूप से चलती रहेंगी। उच्च अधिकारियों से आपको उचित सहयोग प्राप्त होगा। तुला राशि, आज कोई उपलब्धि हासिल हो सकती है जो कि आपके लिए आर्थिक रूप से बहुत ही फायदेमंद रहेगी। कुछ अन्य जानकारियों के लिए भी आपकी रुचि रहेगी। संतान की शिक्षा और करियर संबंधी शुभ सूचना मिलने से घर में खुशी का माहौल रहेगा। किसी के साथ विरोधाभासी स्थिति का मुकाबला करने में आपको पूरा जोर लगाना होगा। किसी अनुभवी से सलाह मशवरा करना आपके लिए लाभदायक रहेगा। खर्च की अधिकता की वजह से आर्थिक समस्या बनी रहेगी। धैर्य और संयम रखें। व्यवसाय के लिए और अधिक गंभीरता से मेहनत करने की ज़रूरत है। हालांकि आप अपनी योजनाएं सफलतापूर्वक पूरी करेंगे। नौकरी में समस्याएं आ सकती हैं, कड़ी मेहनत करें। बॉस और अधिकारियों के साथ संबंध मधुर बना करके रखें।
तो वृश्चिक राशि, सोचे हुए कार्य समय पर पूरे हो जाएंगे। जाने से उत्साह बना रहेगा। मित्रों तथा रिश्तेदारों के साथ भावनात्मक लगाव रहेगा। आपको उनकी मदद भी करना पड़ सकती है और इससे आपको खुशी होगी। किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात का भी मौका मिलेगा। विद्यार्थी तथा युवाओं को अपना लक्ष्य हासिल करने में अपने अभिभावक और अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन लेना आवश्यक रहेगा। पारिवारिक मामले में कुछ दिक्कतें बनी रहेंगी, साथ ही नकारात्मक परिस्थिति का भी सामना करना पड़ सकता है। बिजनेस में निवेश करने के लिए समय अनुकूल है, लेकिन अपने बिजनेस के कामों को दूसरों के भरोसे छोड़ना या किसी पर निर्भर रहने से बचना होगा। बिजनेस को बढ़ाने के लिए सही समय पर सही निर्णय लेने की ज़रूरत है। धनु राशि, कहीं पैसा रखा हुआ है तो आज उसकी वापसी की संभावनाएं बन रही हैं। आज आपके ऊपर अतिरिक्त कार्यभार बना रहेगा और आप बखूबी अपने कार्यों को पूरा करने में समर्थ भी रहेंगे। किसी नज़दीकी संबंधी के साथ चल रहा कोई पुराना वाद विवाद किसी अनुभवी सदस्य की मदद से हल होगा। किसी भी कार्य में अपनी योग्यता और सामर्थ्य पर ही विश्वास रखें। आंखें मूंद कर दूसरों पर भरोसा करना आपकी परेशानी को का बढ़ा सकता है। युवा वर्ग कोई समस्या होने पर नकारात्मक विचारों को अपने ऊपर हावी न होने दें। व्यवसायिक योजनाओं को क्रियान्वित करने का अनुकूल समय है। किसी अधिकारी वर्ग से ही भी मन मुताबिक सहायता मिलेगी। मकर राशि, सकारात्मक बने रहें, निस्संदेह अपने कार्य बनते जाएंगे। पारिवारिक वाद विवाद को सुलझाने का अनुकूल समय है। किसी मित्र से मन की बात को साझा करने से कोई मार्गदर्शन ही मिलेगा। घर के किसी विवाह योग्य सदस्य के लिए उचित रिश्ता आएगा, जिससे घर में खुशी भरा वातावरण रहेगा। बिना जानकारी हासिल के किसी भी खास नतीजे पर न पहुंचें। खर्चों की अधिकता की भी स्थिति बनी रहेगी। व्यापार में कुछ नई गतिविधियों पर विचार विमर्श होगा। अगर किसी डील के सिलसिले में पार्टी से मिलने जा रहे हैं तो अपना प्रेजेंटेशन <coughs> रिपीट तो अपना प्रेजेंटेशन अच्छा रखना होगा। नौकरी पेशा लोगों को कोई ऑफिशियल यात्रा पर जाने का ऑर्डर मिल सकता है, साथ ही तरक्की भी होगी। कुंभ राशि, अपनी योग्यता और काबिलियत द्वारा आप अपने लक्ष्य को हासिल करने में कामयाब रहेंगे। प्रतिष्ठित लोगों से मिलना जुलना आपके व्यक्तिगत व्यक्तित्व में निखार आएगा तथा खास अनुभवी अनुभवी मिलेंगे। इस समय भाग आपको हर परिस्थिति का सामना करने की क्षमता दे रहा है। सभी जिम्मेदारियां अपने ऊपर लेने की बजाय उन्हें बांटना भी सीखें, क्योंकि अतिरिक्त कार्य करने में व्यस्तता की वजह से आपके महत्वपूर्ण काम छूट सकते हैं। व्यवसायिक गतिविधियों में विस्तार होगा। प्रैक्टिकल तरीके से कार्यों को अंजाम दें, इससे आप कोई निर्णय आसानी से ले पाएंगे। निवेश करते समय अनुभव की सलाह जरूर लें। मीन राशि, पारिवारिक तथा व्यवसायिक व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए किए गए प्रयासों के अनुकूल परिणाम हासिल होंगे तथा कुछ समय नई क्रियाकलापों और ज्ञानवर्धक बातों को सीखने में भी व्यतीत होगा, जिससे आपके व्यक्तित्व में भी निखार आएगा।
भावना, भावनाओं में बहकर बिना सोचे समझे किसी के साथ भी कोई परामर्श न करें। किसी नज़दीकी संबंधी की व्यक्तिगत समस्याओं को सुलझाने में आपको योगदान देना होगा और इस वजह से कुछ महत्वपूर्ण कार्य स्थगित करने पड़ सकते हैं। कोई भी निर्णय लेने से पहले अच्छी तरह सोच विचार अवश्य करें। आपकी मेहनत और व्यवस्थित रहने से व्यवसायिक बाधाएं काफ़ी दूर होंगी। ये रहा आज का दैनिक पंचांग एवं द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय महर्षि।